हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बढ़िया एकदम। तो आज हम पढ़ने वाले हैं class 10th की एक और सेशन, जिसमें हम करने वाले हैं एक्सरसाइज 7.2 के क्वेश्चन, जो कि हमारी सीरीज चल रही है। क्वेश्चन 5 तक मैंने पहले ही करा दी है, क्वेश्चन 6 से आज स्टार्ट करने वाला हूं। तो पेन और पेपर निकाल के तैयार हो जाए, क्योंकि मजा आने वाला है आज की वीडियो में बहुत ज्यादा। तो स्टार्ट है आप लोग, ठीक, मैं भी स्टार्ट करता हूँ अपना इंजन, देखते हैं। आज फ्यूल पूरा भरा हुआ है, बहुत मजा आने वाला है, देखें क्या होगा। कहा गया कि one comma two, four comma y, x comma six, three comma five are the vertices of a parallelogram. एक पैरेललोग्राम के चार वर्टिसेस दिए गए हैं और कहा गया टेकन इन ऑर्डर, शर्त यह है कि उनको ऑर्डर में लिया गया है। मतलब कहने क्या है, जब आपने एक ऐसा पैरेललोग्राम बनाया है तो ए बी सी डी एक सीक्वेंस में लिए गए, एक ऑर्डर में लिए गए बेटा, ठीक है, रैंडमली नेम नहीं देना इनको। अब कह रहे हैं तो फाइंड करो एक्स और वाई, एक्स और वाई फाइंड करो, ठीक है। तो पहले यहां लिख देते हैं ए क्या है one comma two, B four comma y, C x comma six और डी क्या है थ्री कॉमा फाइव, ठीक है। आए बात समझ। अब हमें करना क्या है, हमको निकालना है एक्स और वाई। हम लॉजिक क्या लगाएं, कुछ बच्चे सोचते हैं हम पहले ए की बी की डिस्टेंस निकालें, सी और डी के बीच की डिस्टेंस निकालें, और पैरेललोग्राम है अपोजिट साइड इक्वल होती है, उनको इक्वल कर दें। बेटा फंस जाओगे, कभी सॉल्व नहीं होगा, बहुत लंबा जाएगा क्वेश्चन। और हमारे पास तो एमसीक्यूज हैं, वो तो चंद सेकंड में आंसर चाहिए बेटा हमको। तो हमारा काम क्या होगा, सिर्फ इस पॉइंट को याद रखना कि अगर ये पैरेललोग्राम है तो इसके डायगोनल्स बाइसेक्ट करते हैं। क्यों भाई, मैंने क्या बोला, हमको कोई लॉजिक क्रिएट करना है अपने क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, मैंने कर दिया क्या, पैरेललोग्राम था तो डायगोनल बाइसेक्ट करेंगे। डायगोनल बाइसेक्ट का मतलब क्या है कि mid point of AC will be equal mid point of BD. मेरी बात समझ पाए? अगर ये बात समझ में आई तो क्वेश्चन फिनिश, अदरवाइज तो पता ही क्या करना है, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने ए लिख दिया वन कॉमा टू, बी लिख दिया four comma y, C x comma six and D three comma five. We know that diagonals of parallelogram bisects. Parallelogram के डायगोनल बाइसेक्ट करते हैं। सपोज ओ पॉइंट है बेटा, then mid point of AC, mid point of AC will be equals to mid point of BD.
Mid point of AC will be equal mid point of BD. बच्चा इस क्वेश्चन की जान बस नहीं पर अटकी हुई थी, अगर ये पकड़ लिया तो इस क्वेश्चन की रूह आप निकाल देंगे, वरना ये तुम्हारी रूह निकाल देगा। ठीक है, तो तैयार हो जाएँ मिड पॉइंट फॉर्मूला बताने के लिए। क्या होता है mid point formula? X one plus X two upon two, और वाई क्या होता है? Y one plus Y two upon two. Clear? कोई दिक्कत? ठीक, जरा ध्यान से देखें। एसी का मिड पॉइंट ये क्या है? एक्स वन वाई वन, और ये क्या है? X two Y two AC के लिए। तो एक्स कोऑर्डिनेट क्या कह रहा है बेटा? X one plus X two, यानी कि one plus X, one plus X upon two, ये तो एक्स कोऑर्डिनेट हुआ, कॉमा वाई कोऑर्डिनेट क्या है बेटा? This sorry two plus six, ठीक है, Y coordinate two plus six upon two. समझे मेरी बात? तो ये एक्स कोऑर्डिनेट, ये वाई कोऑर्डिनेट किसका? ओ का कह लो या एसी का मिड पॉइंट कह लो। सिमिलरली हम मिड पॉइंट ऑफ बीडी बात करने वाले हैं। जब इसकी बात करते हैं तो ये एक्स वन वाई वन और ये वाला एक्स टू वाई टू, समझे? देखें कैसे। पहले क्या लगाना है बेटा? X one plus X two upon two, मतलब four plus three upon two, comma Y one कितना है बेटा? देखें वाई है, प्लस वाई टू कितना है? फाइव है, अपॉन टू। समझे मेरी बात? इनको लगा दिया मैंने एक ब्रैकेट के अंदर। क्या इतनी बात समझ आई कि ये मिड पॉइंट है एसी का और ये मिड पॉइंट है वीडी का। अब मैंने क्या लिखा है? डायगोनल्स ऑफ पैरेललोग्राम बाइसेक्ट, मतलब दोनों का मिड पॉइंट एक ही होगा। बाइसेक्ट का मतलब क्या कि दोनों का मिड पॉइंट एक ही होगा, और अगर ऐसा है तो एक्स वाला एक्स वाले के इक्वल होगा और वाई वाला वाई वाले के इक्वल होगा। बात समझे मेरी? बस यही की पॉइंट है, उसके बाद क्वेश्चन में कुछ नहीं है। तो देखें क्या करने वाला हूं बेटा मैं अब। देखो one plus x upon two, one plus x upon two will be equal four plus three seven upon two की। बोलो भैया आया समझ? ठीक, तो टू से टू गया, वन प्लस एक्स बराबर सेवन यानी कि एक्स बराबर सिक्स, वन माइनस में आ गया। आई बात समझ? सिमिलरली मैंने इसके बारे में बात की कि इसका बाई कोऑर्डिनेट और इसका बाई कोऑर्डिनेट इक्वल होगा, यानी कि two plus six eight by two equal होगा y plus five by two के, सही है? तो टू से टू गया, क्या बचा? 8 इक्वल वाई प्लस 5, यानी 5 माइनस में आया तो y इक्वल्स टू 3 बचा। बोलो भाई साहब, समझ आई बात? क्या करना था, बस याद रखना था, पैरेललोग्राम है तो डायगोनल बाइसेक्ट करते हैं, मिड पॉइंट फॉर्मूला यूज किया और क्वेश्चन फिनिश कर दिया। ठीक है, आया मजा? ठीक, अगला क्वेश्चन करते हैं। ठीक है बच्चों, क्वेश्चन नंबर 7 क्या कहा गया? Find the coordinates of point A. किसी पॉइंट के कोऑर्डिनेट फाइंड करना है, देखते हैं ए की लोकेशन क्या है। Where A B is diameter of circle, बस इंफॉर्मेशन मिल गई। कह रहा है ए बी जो है डायमीटर है सर्कल का, मतलब कहने क्या हुआ, एक सर्कल होगा, उसका सेंटर भी होगा, उससे एक लाइन पास कर रही होगी जिसको ए बी कहा गया होगा। ये कहानी है पूरी। Where AB is diameter of circle whose center is two comma minus three. अब कह रहा है ये सेंटर है बेटा उसका O, जो कि minus sorry two comma minus three होता है। कितना होता है? Two comma minus three. And B is one comma four, B one comma four का दिया गया है। अब तुमसे कहा गया ए फाइंड करो, कैसे फाइंड करें सर? क्या distance formula एप्लीकेबल है या section formula एप्लीकेबल है? देखो यहां लगने वाला है मिड पॉइंट। हम जानते हैं कि ओ बी रेडियस होगी, ओ ए बी रेडियस होगी, क्लियर है कहानी? तो दोनों रेडियस हुए, मतलब क्या हुआ, बोथ आर इक्वल। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ओ सेंटर मिड पॉइंट होता है। यह सिंपल याद रखें, क्या होता है, ए बी अगर डायमीटर है तो ओ उसका सेंटर है, तो ओ जो सेंटर होता है वो मिड पॉइंट होता है। Are you getting what I am saying? I am saying O is center, then O is midpoint of AB also, because AB is diameter and center is the midpoint of diameter. Understand? मैंने कहा कि AB का सेंटर है O और AB डायमीटर है और सेंटर है तो O क्या मिड पॉइंट हुआ, ठीक है। तो मिड पॉइंट का कॉन्सेप्ट यूज करते हैं और लेट कर लेते हैं A के coordinate. Let coordinates of A be x comma y. हमने मान लिया A के कोऑर्डिनेट x कॉमा y है। Since O is center of AB, so O is Mid point of A B, mid point of A B. मेरी बात समझ पाए? अगर ओ सेंटर है ए बी का तो वो मिड पॉइंट भी होगा। Then using mid point formula क्या कह रहे हैं, this plus this upon two will be equals to this, मतलब x equals to x one plus x two upon two and y equals to y one plus y two upon two. ये x और y कौन से होते थे? ये x और y मिड पॉइंट हुआ करता था, यानी कि टू कॉमा माइनस थ्री है। तो x कितना है टू, एक्स वन क्या है, x है, ये एक्स वन वाई वन, अगर डाउट हो लिख लो, और ये एक्स टू वाई टू और ये x कॉमा वाई। समझे मेरी बात? तो x एक्स वन कितना है, x है, ये कॉमा है बेटा यहाँ पे, ये भी कॉमा है। एक्स वन कितना है, x प्लस एक्स टू कितना है देखें, वन अपॉन टू। क्लियर? देखो टू टू जा four equal x plus one, plus one minus, जब वन माइनस में आया तो एक्स थ्री हुआ, एक्स मिल गया। अब वाई निकालते हैं, ये वाई कितना है, ये वाई तो माइनस थ्री है, समझ पाए मेरी बात? एक्स वाई वन कितना है, वाई है, वाई टू कितना है, फोर है, अपॉन टू। समझ लो मेरी बात, ये एक्स और ये वाई क्या होता है, मिड पॉइंट होता है। एक्स वन एक्स टू कौन होते हैं, ये वाले होते हैं, वाई वन वाई टू कौन होते हैं, ये वाले होते हैं। क्लियर है? ठीक, देखें टू थ्री या six equal y plus four, then y equals to minus का टेन, प्लस का फोर माइनस में आया तो वाई माइनस का टेन आ गया। आए बात समझ? तो कोऑर्डिनेट ऑफ ए क्या है, थ्री कॉमा माइनस टेन, देखें थ्री कॉमा माइनस टेन, आए बात समझ? तो बस छोटी सी एक बात याद रखना है कि अगर ए बी डायमीटर है तो ओ उसका सेंटर है, और अगर सेंटर है तो मिड पॉइंट है। Then using mid point formula and result is this. Okay, note करें question number eight and this is last of the day. पढ़ते हैं क्या कहा गया है और मजे लेते हैं क्वेश्चन के। If A and B are minus two comma minus two and two comma minus four, दो पॉइंट है ए और बी जो कुछ इस तरीके से दिए गए हैं रिस्पेक्टिवली, मतलब पहली वैल्यू ए की है, दूसरी बी की वैल्यू है। Find the coordinates of P, फिर कहना पी नाम का कोऑर्डिनेट फाइंड करो सच दैट ए पी इक्वल है three by seven A B के, मतलब कहीं ना कहीं रेशियो की बात हो गई। तो सबसे पहले बनाते हैं डायग्राम जिसमें ए दिया गया है और बी दिया गया है। कह रहा है पी कोई पॉइंट है कहीं पर भी, तो आपको गिवन है ए पी इक्वल है three by seven A B के, और ए गिवन है टू कॉमा टू माइनस के साथ, और बी गिवन है टू कॉमा माइनस का फोर। तो कह रहे हैं पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट फाइंड करने हैं, मतलब पी की वैल्यू निकालनी है। अब पी ने करा क्या है? क्या पी ने ए बी के दो टुकड़े किए? क्या पी ने ए बी को सेगमेंट में डिवाइड किया? बिल्कुल किया, मतलब सेक्शन बनाए। अगर सेक्शन बनाए तो हम सेक्शन फॉर्मूले लगाएंगे, समझे मेरी बात? तो कॉन्सेप्ट बना सेक्शन फॉर्मूले का। अब अगर सेक्शन फॉर्मूला निकाल लगाना है और पी को निकालना है, तो मैंने बताया था सेक्शन फॉर्मूले में पी के लिए एक्स कॉमा वाई लेट कर लिया करो। क्लियर? ए बी पता है तुम्हें, minus two minus two, two minus four. अब अगर एक्स और वाई निकालना है तो ये रेशियो पता करना पड़ेगा, एपी और पीबी का रेशियो। मेरी बात समझ पाए? मैंने क्या बोला, सेक्शन फॉर्मूला लगाना है तो हमें तीन बातें पता होनी चाहिए, ए और बी के कोऑर्डिनेट्स पता होना चाहिए और रेशियो पता होना चाहिए। हम पी पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स फाइंड कर सकते हैं। तो रेशियो में दिया नहीं गया है, लेकिन एक इंफॉर्मेशन दी गई है कि जो एपी है वो three by seven A B के है। मतलब कहीं ना कहीं कुछ ऐसा लिखा है कि ये इसको मैं ऐसा कह सकती हूँ बेटा, देखा ध्यान से, AP upon A B equal three by seven. क्या ऐसा कहा जा सकता है कि ए बी डिवाइड में आ जाए थ्री बाई सेवन के हो जाए? इसका मतलब क्या हुआ, एपी है थ्री का, यहां से यहां तक है थ्री और ए बी पूरा है सेवन का। यही लॉजिक है, है तो यही लॉजिक, एपी थ्री का, ए बी पूरा सेवन का। और अगर ए बी सेवन का है, एपी थ्री का है, तो पीबी कितने का होगा, फोर का होगा। देख लो, तभी तो थ्री प्लस फोर पूरा सेवन बनेगा। बात समझ पा मेरी? अगर ये पॉइंट पकड़ लिया क्वेश्चन फिनिश। हर क्वेश्चन का एक या दो पॉइंट इंपॉर्टेंट होता है, वो पकड़ लो क्वेश्चन खत्म हो जाते हैं। मैंने यहाँ पकड़ लिया, रेशियो निकाल दिया बेटा मैंने। अगर रेशियो तुम्हारे पास है तो तुम्हारे पास क्या बना, AP ratio PB which is what, three ratio four. बोलो भैया, आई बात समझ पक्का? अगर हमें एमसीक्यू नहीं देना होते, सब्जेक्टिव होता तो इसको लिख के दिखाता बेटा मैं कैसे प्रूफ हुआ, लेकिन अभी मान लेते हैं हम। रेशियो समझ में आया क्या बोला मैंने, एपी थ्री का, ए बी पूरा सेवन का, तो पीबी कितने का बचा, चार का बचा बेटा, कोई थ्री प्लस फोर सेवन होगा। क्लियर है कहानी? अब कुछ बचा ही नहीं क्वेश्चन में। देखें जैसे ये तो एम वन एम टू हो गया बेटा मेरा, M one ratio M two. तो section formula क्या कह रहा है, एक्स निकालना है तो एम वन एक्स टू और एम टू एक्स वन के साथ M one plus M two कर दिया जाए। ठीक है, एम वन क्या होता है, थ्री है, एक्स टू क्या है, बी का coordinate two plus M two क्या है, फोर, एक्स वन क्या है, ए का कोऑर्डिनेट माइनस का two upon M one plus M two यानी कि थ्री प्लस फोर।
आए बात समझ? बोलो एम वन कितना थ्री, एक्स टू कितना टू, प्लस एम टू कितना फोर, एक्स वन कितना माइनस का two, upon what M one plus M two यानी थ्री प्लस फोर। और देखो, देखो थ्री टू जा six plus minus minus four two जा एट, अपॉन बचा सेवन, तो सिक्स माइनस एट माइनस का टू बाय सेवन, ये तो आई एक्स की वैल्यू। बोलो भैया समझ आई कहानी, क्लियर है? Now for y be using M one Y two M two Y one over M one plus M two. देखो भैया एम वन कितना थ्री का, आए बात समझ? वाई टू कितना है, वाई टू कितना है माइनस का फोर, माइनस का फोर प्लस एम टू कितना है फोर है, इंटू वाई वन कितना है माइनस का टू है। मजा आ रहा है? यानी कि थ्री प्लस फोर क्या है बेटा मेरे M one plus M two है। क्या आप लोग इस कोऑर्डिनेट्स को समझ पाए? क्या कोऑर्डिनेट फिट करना आए? क्लियर है कहानी? एक एक बात बैठी दिमाग में? अगर ऐसा है तो कमेंट बॉक्स में ओपी लिखते हैं सर। देखें ध्यान से सुने, थ्री फोर या ट्वेल्व माइनस का plus minus minus eight Y seven, देख लें, देखें थ्री फोर या ट्वेल्व माइनस सात plus minus minus four two जा एट अपॉन सेवन। बोलो भैया बिल्कुल बैठ गई दिमाग में। ठीक, तो बारह और आठ बीस माइनस का ट्वेंटी बाय सेवन, ये हमारे पास मिलता है हमें बाई। तो इस हिसाब से पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट क्या है भैया, माइनस का टू बाय सेवन और माइनस का ट्वेंटी बाय सेवन। तो आज की वीडियो करते हैं यहाँ पर फिनिश और मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर डाउट है तो कमेंट बॉक्स तैयार है, otherwise like share and subscribe. मिलते हैं अगली वीडियो में।